देखिए मेरा आलू का पराठा, अब मैं इसको खोल कर दिखाती हूँ। बिल्कुल कॉर्नर तक stuffing हुई है। अब इसकी क्रिस्पीनेस की आवाज़ सुनिए। चलिए अब इस रेसिपी को देखते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel. और ऐसी रेसिपीज़ के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। मैं बहुत ही ईजी रेसिपीज़ और बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझाती हूँ with home ingredients. So let's start the video now. और हम देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ी है। ये देख लेते हैं हमें किन ingredients की ज़रूरत है। तो मैंने लिए हैं बॉइल्ड potatoes. इनको मैंने पाँच विसल्स आने तक बॉईल किया था और ठंडा होने के बाद छील लिया है। अब ले रही हूँ एक medium size अनियन जो कि फाइनली चॉप किया हुआ है। फाइनली चॉप इसलिए क्योंकि बड़े-बड़े मुंह में आएंगे। Now coriander चार पाँच टेबल स्पून, स्पून इसको भी मैंने फाइनली चॉप करा हुआ है। fennel seeds यानी कि sauf एक चम्मच, दो हरी मिर्च, इसको मैंने बड़ा-बड़ा काटा है, अगर मुंह में आए उसके आप निकाल सकते हैं अगर पसंद नहीं है टेस्ट। हींग a one two two pinch, now chilli flakes और salt. अब इन सारी ingredients के बाद हम अपनी प्रेपरेशन शुरू करते हैं। मैंने एक बोल में पांच बॉइल्ड potatoes को मैश करना है। ये देखिए बॉइल्ड potatoes, इनको मैश कर ले रही हूँ। अब इसमें मैं अनियन डाल रही हूँ, coriander. हाथों से मैश करना बेटर रहता है क्योंकि बहुत अच्छे से हो जाता है, इसलिए अपने हाथ अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। इसके बाद मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ, ये sauf, मैंने माउंटेन salt लिया है, अगर आप चाहें तो नॉर्मल नमक भी ले सकते हैं, मैं नमक कम ही डालूँगी। और Chilli flakes, नमक कम इसलिए डाल रही हूँ मैं क्योंकि मैं आटे में भी नमक ऐड करने वाली हूँ। और heeng एक या दो pinch. इसको मिक्स कर लिया। ये देखिए कितना अच्छा मिक्सचर है, बिल्कुल भी फ्लो ही नहीं है, आराम से stuffing हो सकती है, फटेगा नहीं आपका paratha जल्दी से। आटा लिया है मैंने, इसमें नमक भी डाल लिया है, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। ये मैंने करीब तीन सौ ग्राम आटा लिया है। ये जो मग रखा है ये मैंने मेजरिंग की तरह रख, मेजरिंग कप की तरह रखा है। पानी मैंने जस्ट हाफ लिया है इसी मेजरिंग कप से। तो मैंने अगर दो कप आटा लिया है तो एक कप ही पानी यूज़ कर रही हूँ। आटा इसका बहुत ज़्यादा लचीला बनना चाहिए और थोड़ा सा रोटियों से सॉफ्ट होता है, तो उसको अच्छे से गूंदना पड़ेगा और अच्छे से रेस्ट भी करवाना पड़ेगा। तो आप उसको गूंद लें पहले और उसको गीले कपड़े से उसके बाद ढक कर रख दें दस से पंद्रह मिनट कम से कम रेस्ट कराने के लिए, और ज़्यादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं अगर आप चाहें तो। अब हम आटा देख लेते हैं। ये देखिए आटा मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे लग रहा है अब इससे हम आराम से पराठे बना सकते हैं। तो ये रेडी हो गया। अब मैं थोड़ा सा सूखा आटा भी ले लेती हूँ।
अब मैं बेलना शुरू करूँगी। सो मैंने तीन इक्वल साइज़ की बॉल्स ले लिए। बॉल लेमन साइज़ की लीजिएगा। इसमें थोड़ा घी लगाया है बेलने के बाद। अब मैं इसको स्टफिंग कर लूँगी आलू की इसमें अच्छे से। आलू की स्टफिंग अच्छी कीजिएगा क्योंकि आलू अगर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा टेस्टी लगेगा और आटा ज़्यादा होगा तो फिर लगेगा ही नहीं आलू का पराठा खा रहे हैं हम। अच्छा देखिए मैं कितना सारा मिक्सचर इसमें भर रही हूँ और इसको प्रेस कर करके अंदर करूँगी और बाहर से उसके आटे से उसको सील कर दूँगी और जो एक्स्ट्रा आटा है उसको निकाल लूँगी मैं। अगर लगे तो आप थोड़ा सूखा आटा कर लगा कर भी इसको डैब डैब करके निकाल सकते हैं। अब मैंने इसको बेल लिया है। अच्छे से वैक्यूम निकाल दीजिएगा बेलने के पहले, जिससे कि ये फटे ना, और बिल्कुल हल्के हाथों से इसको बेलना शुरू कीजिएगा। बड़े आराम से बेलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कहीं से नहीं फटेगा और अपने डिज़ायर्ड साइज़ के हिसाब से इसको रेडी कर लीजिएगा। ये देखिए, ये मेरा बन कर के तैयार हो गया है। मैं medium size का ही रखती हूँ, आप जिस भी साइज़ का चाहें उस साइज़ का रख सकते हैं। तो मैं इसको सेक लेती हूँ। सेकने के लिए मैंने इसे तवे पर डाल दिया है। अब इसको फ्लिप कर लेते हैं दो मिनट सेकने के बाद। नीचे की साइड भी इसको अच्छे से सेक लेंगे और फिर मैं इसमें घी लगाऊंगी। घी बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत टेस्टी वैसे ही बनता है और मैंने नॉन स्टिक पैन लिया तो बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत वैसे भी नहीं है सेकने के लिए। नॉर्मल तवे में आपको थोड़ा सा घी ज़्यादा लग सकता है। अब इसको दोनों साइड में अच्छे से घी लगा करके सेक ले रही हूँ। अब मैं इसको फ्लिप करके आपको दिखाऊंगी इसमें जो ब्राउन स्पॉट्स हैं वो कितने अच्छे लिखते हैं। ये देखिए, इसको दबा दबा के अच्छे से सेक लीजिएगा, कहीं से कच्चा ना रहे और देखने में बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगा आपको। आपको लगेगा कि वाह क्या रेसिपी मिली है। अब इसमें उसको मैं अच्छे से टर्न करने के बाद इसको सेक लिया है मैंने, और अब इसको मैं बटर के साथ और दही के साथ सर्व करूँगी।
सेक कर निकाल लिया है।
दही में मैंने coriander भी डाला है, Chilli flakes और जीरा पाउडर डाला हुआ है और अचार। ये देखिए मेरी प्लेट। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो please subscribe my channel. Thank you so much for watching.